Hello students, IB technical classes के अंदर आप सबका स्वागत है। लास्ट लेक्चर के अंदर हम लोग बात किया था डिफरेंट एसी सप्लाई और डीसी सप्लाई, जो हमारा इलेक्ट्रिफिकेशन का प्रोसेस था वो डिफरेंट इलेक्ट्रिफिकेशन की बात किया था, यानी आपका कंपोजिट सिस्टम, यानी जिसके अंदर हम लोग थ्री फेज से सिंगल फेज में कन्वर्ट कर रहे थे या एसी से डीसी के अंदर कन्वर्ट कर रहे थे। इसके अलावा आपका डिफरेंट डीसी सिस्टम भी होता था, कोई हायर वोल्टेज पर कोई लोअर वोल्टेज पर। इसी तरह डिफरेंट सिस्टम की बात किया था जिसके माध्यम से आपका इलेक्ट्रिक ट्रेन या इलेक्ट्रिकल सप्लाई देकर हम लोग लोकोमोटिव को रन कराते हैं। तो डिफरेंट टाइप ऑफ इलेक्ट्रिफिकेशन की बात किया था, लेकिन आज हम लोग सिर्फ किसकी बात करेंगे, लास्ट जो हम लोग कंपोजिट सिस्टम देखा था जिसमें हम लोग थ्री फेज की बात किया था, सॉरी सिंगल फेज की बात किया था, और सिंगल फेज से हम लोग एसी सॉरी डीसी के अंदर बदल लेते हैं, यानी सिंगल फेस एसी सप्लाई को डीसी के अंदर कन्वर्ट कर रहे थे, उस सप्लाई को हम लोग कंपोजिट के अंदर कंसीडर कर रहे थे। वही सप्लाई को हम लोग क्या कहा था, यूनिवर्सली एडॉप्ट किया जाता है इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव के लिए या Electrical Traction के लिए। तो उसी सिस्टम के बारे में आज हम लोग फिर से फर्दर डिस्कस करेंगे कि हमारे पास एसी सप्लाई किस तरह से काम कर रहा है और हमारा डिफरेंट सेक्शन किस तरह से बना हुआ होता है, वो सारी बात करेंगे। तो सबसे पहले ये समझ लीजिए कि हम लोग इससे पहले भी बात किया था, जो सप्लाई हमारे पास लोकोमोटिव के लिए काम करता है वहाँ पर हम लोग कितना सप्लाई देते हैं, 25 KV single phase AC supply provide करते हैं, यानी 25,000 वोल्ट एसी सप्लाई और सिंगल फेज के अंदर दिया जाता है। और ये सिंगल फेज में किस तरह से काम करता है, आज थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन हम लोग देखेंगे। और इससे पहले कि हम लोग ये वाला डायग्राम समझे, उससे पहले आप याद रख लीजिए कि आपका जो टोटल पावर सप्लाई सिस्टम है इसको डिफरेंट कैटेगरी के अंदर बांटा गया, यानी टोटल ओवरऑल जो अरेंजमेंट है पावर सप्लाई का, इलेक्ट्रिफिकेशन का, उसको हमने डिफरेंट कैटेगराइज किया है, डिफरेंट सिस्टम के अंदर बांटा है। उसमें से आपका जो पहला सिस्टम है इसको हम क्या कह रहे हैं, sectioning arrangement for power feeding. ये फर्स्ट सिस्टम है, यानी सेक्शन किस तरह से बांटेंगे, सेक्शन किस तरह से बनाएंगे। इसके अलावा हम लोग ट्रैक्शन सब स्टेशन को देखेंगे, TSS traction sub station. इसके अलावा हम लोग फीडिंग पोस्ट देखेंगे। इसके अलावा हम लोग sub sectioning and paralleling post देखेंगे। इसके अलावा पैरेललिंग पोस्ट देखेंगे और लास्ट में एलिमेंट्री सेक्शन देखेंगे। तो डिफरेंट ये सारा जितना हमने नाम लिया है ये पावर सप्लाई अरेंजमेंट का भाग है, यानी टोटल ओवरऑल पावर सप्लाई को अलग अलग तोड़ तोड़ के हम लोग समझेंगे। तो पहला भाग जो है पावर सप्लाई सिस्टम का, उसको हम लोग क्या कह रहे हैं, sectioning arrangement for power feeding, यानी जो पावर सप्लाई दिया जा रहा है इलेक्ट्रिकल लोकोमोटिव को, ट्रैक्शन सिस्टम को इलेक्ट्रिफिकेशन किया जा रहा है, उसमें सबसे पहला चीज़ हम समझेंगे कि सेक्शन किस तरह से बनाया जा रहा है। ये सेक्शन क्या है वो आपको इस डायग्राम से समझ में आ जाएगा। तो आइए डायग्राम अब समझते हैं। तो सबसे पहले देख लीजिए, हम लोग जो बात किया था इलेक्ट्रिकल लोकोमोटिव का, वो कितना सप्लाई दे रहे थे, उसको हम सिंगल फेज दे रहे थे, यानी 25 केवी ओवरहेड लाइंस हम उसको देते हैं और वो किसमें काम करता है, आपका सिंगल फेज सप्लाई पर आपका लोकोमोटिव रन करता है। रेल का इंजन को हम लोग सिंगल फेज सप्लाई देते हैं, लेकिन जो जनरेशन हो रहा है वो किसमें होता है, थ्री फेज के अंदर होता है। तो यहाँ पर एक पहला चीज़ तो समझना है, single phase total overall three phase के अंदर जनरेशन होता है, थ्री फेज के अंदर ट्रांसमिशन होता है। लेकिन हम लोग जो लोकोमोटिव के लिए बात करते हैं इलेक्ट्रिफिकेशन का, वो सिंगल फेज में बात करते हैं। तो इसका आंसर हम लोग पहले भी बात किया था कि थ्री फेज सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम क्या हो जाएगा, यदि यहाँ पर रेलवे के लिए थ्री फेज यूज करेंगे तो हमारे पास OHE सिस्टम जो है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, उसका मेंटेनेंस करना बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड, मेंटेनेंस टफ हो जाएगा और आपका इनिशियल कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इसीलिए रेलवे के लिए हम लोग क्या करते हैं, सिंगल फेज सप्लाई का यूज़ करते हैं। इसीलिए आप बोल सकते हैं कि जो इलेक्ट्रिक ट्रेन है या इलेक्ट्रिफिकेशन का सिस्टम है वो आपका सिंगल फेज लोड है, यानी वो सिंगल फेज की तरह काम करता है। अब जो हमारा ट्रांसमिशन हो रहा है, ये जनरेटिंग से हम पावर सप्लाई ला रहे हैं, वो किसमें ला रहे हैं, थ्री फेज में ला रहे हैं। तो सबसे पहले ये समझिए कि सिंगल फेज थ्री फेज से सिंगल फेज किस तरह हो रहा है और फिर हम लोग OHE सिस्टम को किस तरह से प्रोवाइड कर रहे हैं। तो डायग्राम आप देखिए, डायग्राम में सबसे पहला चीज ट्रांसमिशन को दिखा, ये आपका लोकोमोटिव के लिए नहीं दिखाया, ये किसके लिए दिखाया जा रहा है, ये आपका ट्रांसमिशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, जो आपका थ्री फेज ट्रांसमिशन नॉर्मली होता है, जहां पर आर वाई बी तीन अलग अलग फेज होते हैं। तो ये सप्लाई देखा और ये लाइन कितनी की होगी, ट्रांसमिशन आपको मालूम है नॉर्मली कितना होता है, one thirty one thirty two K V होता है, टू ट्वेंटी के वी होता है या उससे अधिक भी होता है। तो ये जो ट्रांसमिशन लाइन है ये आपका कितना होगा, 132 केवी का होगा या 220 केवी का भी हो सकता है, लेकिन हमने मान लिया कि ये कितना है, 132 केवी की लाइन है, ट्रांसमिशन हो रहा है और थ्री फेज सिस्टम के अंदर आपका काम कर रहा है। तो आर वाई बी तीन फेजेस है अलग अलग और ये आपका 132 केवी लाइन है, थ्री फेज सिस्टम है। अब आइए हम इसको OHE सिस्टम यानी ट्रैक के लिए समझेंगे। ये थ्री फेज सिस्टम से मेनली तौर से ये वाला पोर्शन आपको समझना है। तो इसमें क्या करेंगे हम, अब देखिए थ्री फेज सिस्टम आ रहा है तो चूंकि हमारा लोड जो है वो कौन सा है, सिंगल फेज में हमको ले जाना है, इसीलिए हम क्या करेंगे, तीनों फेज को एक साथ कनेक्ट नहीं करें। यदि तीनों आर वाई बी तीनों कनेक्ट कीजिएगा तो आपको क्या हो जाएगा, थ्री फेज सिस्टम हो जाएगा। लेकिन हमको थ्री फेज सिस्टम Traction के लिए नहीं चाहिए, सिंगल फेज चाहिए। अगर तीनों फेज में कराइएगा तो फिर से हम बोल रहे हैं कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगी, मेंटेनेंस बढ़ जाएगा, इनिशियल कॉस्ट बढ़ जाएगा। इसीलिए रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन के हम लोग सिंगल फेज सप्लाई लेते हैं। तो अब उसके लिए क्या करेंगे हम, तो अब यहाँ से जो हमारा ट्रांसमिशन लाइन था, इस ट्रांसमिशन से हमने क्या किया है, सिंगल फेज सप्लाई लाया। तो सिंगल फेज सप्लाई आपको कहाँ से मिलेगी, तो हमने एक फेज आर से कनेक्ट कर लिया और दूसरा किससे कनेक्ट कर लिया है, वाई फेज से कनेक्ट कर लिया। तो अब ये जो सप्लाई मिलेगी यहाँ पर कितना मिलेगा आपको, ये 132 केवी मिलेगा। यहाँ पर कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। लाइन टू लाइन वोल्टेज 132, ऐसा नहीं कि हम केवल दो फेज से कनेक्ट किया है तो 132 की जगह पर कुछ कम हो जाएगा, नहीं, आपका लाइन टू लाइन वोल्टेज क्या होगा, सेम 132 केवी होगा। लेकिन ये जो वोल्टेज होगा ये आपका क्या कहलाएगा, फेज वोल्टेज कहलाएगा। क्यों कहेंगे फेज वोल्टेज इसको? क्योंकि तीनों फेज से हम कनेक्टेड, लाइन टू लाइन है, लेकिन हमारे पास आप ध्यान से समझिए, नेटवर्क में आपने पढ़ा होगा, यदि हम दो कर रहे हैं तो इसमें से क्या होगा, आपका एक फेज की तरह और दूसरा न्यूट्रल की तरह काम करेगा, रिटर्निंग की तरह काम करेगा, तभी तो सर्किट इसका कंप्लीट होगा। इसीलिए हमारा अगर मान के चलिए आर फेज है तो आपका वाई क्या करेगा, इस केस में अगर दो कनेक्शन केवल कर रहे हैं तो आपका ये वाला आपका रिटर्निंग का काम करेगा। तो एक सिंगल फेज सिस्टम के अंदर क्या होता है, एक आपका फेज होता है और दूसरा रिटर्निंग होता है। तो यहाँ पर भी अगर दो वायर से आप सप्लाई ले रहे हैं तो एक फेज की तरह और दूसरा आपका रिटर्निंग की तरह काम करेगा, तो आपको सप्लाई कितनी मिल जाएगी, 132 केवी ही मिलेगा। लेकिन टोटल थ्री फेज सिस्टम इससे कनेक्ट नहीं किया है, सिंगल फेज कनेक्ट सिस्टम किया है, यानी केवल दो फेज से सप्लाई ले रहे हैं, जहां पर दो फेज मिलाकर आपका सिंगल फेज की तरह काम करेगा, यानी एक फेज की तरह, दूसरा आपका न्यूट्रल या रिटर्निंग की तरह काम करेगा। और ये कंटिन्यूअस आपको मालूम होगा चेंज होता रहता है, ठीक है। 120 डिग्री का फेज डिस्प्लेसमेंट होगा और ये आपका कंटिन्यूअस 120 डिग्री पर रोटेशन होता रहेगा। तो ये तो 132 की बात हो गई। अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन ये होगा कि 132 यहाँ से सिंगल फेज सप्लाई लोड दे रहे हैं तो फिर हमारा पूरा सिस्टम अनबैलेंस हो जाएगा। इसीलिए आगे हम लोग समझेंगे इस सिस्टम को बैलेंस किस तरह करना है ताकि तीनों फेज से हम क्या कर सके, बराबर बराबर लोड ले सकें। अगर केवल एक फेज से लोड लीजिएगा, यानी दो फेज आप कनेक्ट किए हुए हैं, तो आपका क्या हो जाएगा, ये वाला छूट जाएगा, तो यह वाला क्या हो जाएगा, अनबैलेंस आपका सिस्टम हो जाएगा। इसीलिए बैलेंस करने के लिए आगे हम लोग बात करेंगे। पहले ये वाला समझ लीजिए, एक सौ बत्तीस के एक सौ बत्तीस केवी की सप्लाई यहाँ पर आ गई है। 132 केवी हमारे पास क्या हुआ है, सिंगल फेज सप्लाई यहाँ पर लाया है। और यहाँ से अब हम क्या करेंगे, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगाया। ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर आपका क्या करेगा, 132 केवी से 25 केवी के अंदर कन्वर्ट करेगा। और ये जो ट्रांसफार्मर है ये कौन सा है, थ्री फेज ट्रांसफार्मर है या सिंगल फेज ट्रांसफार्मर है। तो ये ट्रांसफार्मर आपका single phase step down transformer है। इसके प्राइमरी साइड भी सिंगल फेज मिल रहा है 132 केवी और सेकेंडरी साइड भी इसका सिंगल फेज सिस्टम है। 132 केवी प्राइमरी साइड मिल गया और सेकेंडरी साइड क्या हो गया, 25 केवी मिलेगा, वो भी आपका सिंगल फेज है, जहां पर एक आपका पॉजिटिव वायर और दूसरा निगेटिव या रिटर्निंग वायर। और ये रिटर्निंग वायर को हमने क्या कर दिया, ग्राउंड कर दिया, यानी जो इसका अर्थ होगा, यानी आपका जो ग्राउंड है अर्थ, वही आपका क्या करेगा, रिटर्निंग का काम करेगा, वो आपका अर्थ या आपका न्यूट्रल वायर की तरह काम करेगा, अर्थ पृथ्वी, ठीक है। तो ये आपका दूसरा प्राइमरी साइड ये मिल गया और सेकेंडरी साइड आपका ये मिल गया। तो ये भी आपका सिंगल फेज सिस्टम 132 केवी और ये भी आपका सिंगल फेज सिस्टम 25 केवी है। जितना आपको आवश्यकता होगी आप कर सकते हैं। तो हमने नंबर ऑफ टर्न्स आप घटा दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, स्टेप डाउन हो जाएगा, इसलिए नंबर ऑफ टर्न्स घटा के हमने कितना कर लिया है, इस तरह अरेंजमेंट किया कि हमको आउटपुट में कितना मिल जाए, 25 केवी मिल जाए।
अब देखिए यहाँ पर जब 25 केवी आपको मिल गया तो अब हम क्या करेंगे, इसी 25 केवी जो सिंगल फेज है, इस सिंगल फेज को लेकर हम क्या करेंगे, अब वायर को जो अपना ट्रैक बिछा हुआ, पटरी बिछा हुआ होता है, इसके ऊपर जो वायर गया हुआ है वो आपका यही वायर यानी 25 केवी का वायर रन किया हुआ होगा। तो यहाँ से भी ट्रांसमिशन, ये ट्रांसमिशन वाला पोर्शन हो गया, ये आपका टीएसएस यानी आपका ट्रैक्शन सब स्टेशन हो गया, और ये आपका OHE सिस्टम यानी ट्रैक के ऊपर आपका जो बिछा हुआ है लाइन, वो लाइन हो गया। तो यहाँ पर हम क्या किए हुए हैं, 132 केवी से 25 किया, ये 25 केवी के लिए लाइन है। अब यहाँ पर दो वायर हमने रन करा है, तो ये नहीं समझिएगा कि एक फेज और दूसरा आपका न्यूट्रल है, नहीं, न्यूट्रल जो था उसको हमने अर्थ कर दिया है। ये अर्थिंग आपका न्यूट्रल की तरह या अर्थ की तरह काम, या जो पृथ्वी है वो रिटर्निंग की तरह काम करेगा। और ये वाला जो वायर आ रहा था पॉजिटिव वायर, ये आपका क्या है, मेन वायर या पॉजिटिव वायर या लाइन वायर आप कह लीजिए इसको, आउट गोइंग वायर, ये दो हमने इसको बना लिया पैरेलल कनेक्शन करके। आप चाहेंगे तो इसको तीन भी बना सकते हैं, दो क्यों हमने बनाया है इसको, ताकि दो ट्रैक को हम इलेक्ट्रीफाइड कर रहे हैं, यानी दो पटरी बिछा हुआ था, पहला पटरी और दूसरा पटरी, तो ये पहले ट्रैक के लिए और ये वाला दूसरे ट्रैक के लिए, एक अप ट्रैक बोलते हैं और दूसरा डाउन ट्रैक, यानी एक तरफ से ट्रेन जाएगा और दूसरे तरफ से ट्रेन आएगा। उसके लिए हमने दो ट्रैक को इलेक्ट्रीफाइड कर दिया है और दोनों के पास जो वायर है वो कैसा है, पॉजिटिव वायर है। निगेटिव कहाँ से मिलेगा, तो निगेटिव आपका अर्थ से मिलेगा, और अर्थ का मतलब जो पटरी बिछा हुआ होगा वही आपका अर्थ की तरह काम करेगा, यानी रिटर्निंग की तरह काम करे, करेगा। वो भी बता रहे हैं आपको हम। ये पहले समझ लीजिए, ये पॉजिटिव वायर दो हमने इलेक्ट्रीफाइड, आप चाहेंगे तो पैरेलल कनेक्शन कर, करके तीन को, तीन ट्रैक को भी इलेक्ट्रीफाइड कर। आप देखेंगे स्टेशन पर एक जगह पर 10-10 प्लेटफॉर्म बना होता है, तो हर प्लेटफॉर्म यानी हर पटरी के ऊपर इलेक्ट्रीफाइड है, तार बिछा हुआ, तो वो सब कैसा वायर है, पॉजिटिव वायर, यानी यहाँ से लेकर आप जितना भी पैरेलल कनेक्शन कर लेंगे सबको कैसा मिल जाएगा, पॉजिटिव वायर आपको चला जाएगा, यानी पॉजिटिव आपका जो वायर है, कंडक्टर है, वो रन करेगा। निगेटिव कहाँ से, तो निगेटिव नीचे वाला जो पटरी होता है वो पटरी से उसको मिलेगा। सर्किट कैसे कंप्लीट होगा वो भी समझाएंगे हम, पहले ये चीज़ समझ लीजिए। तो ये आपका दो पॉजिटिव वायर, यही वाला वायर को दो भाग के अंदर बांट दिया, तो दोनों आपका पॉजिटिव वायर है, दोनों फेस वायर है। ये तो आपका यहाँ तक हो गया। अब ये समझिए थोड़ा सा, जो हम मेन चीज़ इस सेक्शन के अंदर हमको समझाना है, टॉपिक आपका क्या है, सेक्शनिंग अरेंजमेंट। सेक्शनिंग अरेंजमेंट का मतलब पूरे पावर सप्लाई को हम क्या करते हैं, सेक्शन के अंदर बनाते हैं, सेक्शन बांटते हैं। क्यों? क्योंकि आप देखिए थ्री फेज सिस्टम है, तो इसमें से हमने क्या किया, केवल दो ही फेज का यूज किया है, यानी आपका एक आर और वाई से कनेक्ट करके ये सिंगल फेज सप्लाई हमने यहाँ पर लिया 132 केवी। लेकिन अब बी वाला यूज नहीं हुआ, तो ये वाला क्या होगा, पूरा सिस्टम आपका अनबैलेंस, यानी ये अल्टरनेटर से कनेक्ट हुआ हुआ होगा, अल्टरनेटर से केवल दो फेज से सप्लाई लीजिएगा, एक को छोड़ दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, अनबैलेंस, आपका रोटर अनबैलेंस हो जाएगा और वो डैमेज हो जाएगा। इसीलिए हमको बैलेंस करना है। तो बैलेंस करने के लिए हम क्या किए हुए हैं, अगला जो रोटेशन है हमने सप्लाई लिया है, थोड़ा दूर चलने के बाद ये वाला पोर्शन हमने सप्लाई दिया और कुछ दूर चलने के बाद अब जो सप्लाई देंगे वो क्या कर देंगे, हम दूसरे फेज से देंगे। तो एक हमने वाई फेस कनेक्ट कर दिया और दूसरा हमने बी फेस कनेक्ट कर दिया। तो यहाँ पर भी सेम हमको 25 केवी, सॉरी 132 केवी मिल जाएगा और इस स्टेप डाउन करके हम 25 केवी के अंदर कन्वर्ट कर देंगे। सिमिलरली थोड़ा दूर आप चलने के बाद हमने पहला वाला आर और वाई के बीच किया, दूसरा बी वाई और बी, और तीसरा हमने क्या कर दिया, आर और बी के बीच में कनेक्शन कर दिया और यहाँ पर भी क्या कर दिया है, 132 केवी मिलेगी आपको। अब ध्यान रखिए कि ये तीनों हम लोग यानी कि थोड़े थोड़े दूर पे क्या कर दिया, रोटेशन कर दिया। इस रोटेशन करने से क्या हो जाएगा, आपका जो सिस्टम है वो थ्री फेज सिस्टम वो बैलेंस हो जाएगा। आ रहा समझ में? तो थ्री फेज सिस्टम को बैलेंस करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, अलग अलग फेज से सप्लाई लेते हैं लोकोमोटिव को देने के लिए। लोकोमोटिव आपका सिंगल फेज सप्लाई पर काम करता है और आपका ट्रांसमिशन थ्री फेज है और थ्री फेज को बैलेंस रखना है, तो इसीलिए हम क्या करेंगे, अलग अलग सेक्शन बनाएंगे और उस सेक्शन के अंदर जो फेज है उस फेज का रोटेशन करेंगे। पहला वाला फेज आर वाई पर काम कर रहा है, दूसरा वाई बी पर काम कर रहा है और तीसरा आर और बी पर काम कर रहा है। इस तरह से आपका तीनों फेज मिलाकर बैलेंस हो जाएगा। अगला आपको काम करना है तो चौथा लेके छोड़ेंगे नहीं, अगर आपको फिर अगला सेक्शन बनाना है तो आपको आर वाई अगर लेना है तो फिर से वाई बी और बी आर वाई लेना होगा, यानी कि तीन के पेयर में चलना होगा। तीन आप सेक्शन बनाए, फिर अगर सेक्शन आगे बनाना है तो आपको छः सेक्शन बनाना होगा, नौ सेक्शन, ताकि आपका ट्रांसमिशन लाइन और उसके साथ लगा हुआ अल्टरनेटर बैलेंस रहे। अब एक चीज़ और समझिए यहाँ पर, अब चूंकि ये वाला सेक्शन, पहला जो सेक्शन यही मेरा सेक्शनिंग कहलाएगा, यानी ये वाला पूरा पोर्शन क्या हो गया आपका एक सेक्शन पर काम कर रहा है, ये दूसरा क्या कर रहा है सेकंड सेक्शन, ये तीसरा सेकंड सेक्शन कहलाएगा। तो फर्स्ट जो सेक्शन है ये देखिए किस फेज पर काम कर रहा है, ये आर और वाई पे काम कर रहा है। दूसरा सेक्शन किस पर कर रहा है तो वाई और बी पर, और तीसरा सेक्शन किस पर कर रहा है, आर और बी पर काम कर रहा है। तो यदि हम क्या करेंगे, तीनों दो सेक्शन है तो ये दो सेक्शन अलग अलग फेज पर काम कर रहा है और इन दोनों को आपस में यदि हम कोलाइड कोलाइड करा देते हैं, टकरा देते हैं, तो क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो उस शॉर्ट सर्किट से बचने के लिए चूंकि दो अलग अलग सेक्शन दो अलग अलग फेज पर काम कर रहा है, इसी तरह ये दोनों से सेक्शन हमारा क्या कर रहा है, दो अलग अलग फेज पर काम कर रहा है, तो वो दोनों आपस में कोलाइड नहीं करे, टकराए नहीं, उससे बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, दोनों सेक्शन को हम लोग अलग अलग फेज से लेने के लिए हम लोग सप्लाई तो अलग-अलग सेक्शन आपका कोलाइड नहीं करे, टकराए नहीं, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, बीच में एक अलग से इंसुलेटर लगाते हैं। ये इंसुलेटर क्या करेगा, दो अलग-अलग सेक्शन को आपस में बांटने का काम करेगा और इसी इंसुलेटर को हम क्या कहते हैं, न्यूट्रल सेक्शन कहते हैं। यानी इसमें और क्या-क्या अरेंजमेंट, छोटा सा आपको दिख रहा है लेकिन ये बड़ा होता है काफ़ी। और ये क्या करेगा, ये जो अलग से सेक्शन बना हुआ होता है ये दो अलग-अलग फेस को या अलग-अलग सेक्शन को बांटने का काम करता है, ताकि ये जो आपस में क्या हो जाए, दो अलग-अलग सेक्शन आपस में, दो अलग-अलग फेज आपस में टकराए नहीं। ठीक है, तो ये वाला जो सेक्शन, इसको हम लोग न्यूट्रल सेक्शन कहते हैं। ये न्यूट्रल सेक्शन का काम क्या है, दो अलग-अलग जो फेस पर काम कर रहा है हमारा OHE सिस्टम, इसको आपस में कोलाइड नहीं कराए, टकराए नहीं, उससे बचने के लिए हम लोग बीच में न्यूट्रल सेक्शन बनाते हैं। इसी तरह ये भी दोनों अलग-अलग फेस पर काम कर रहा है, तो इन दोनों के बीच में भी न्यूट्रल सेक्शन बनाएंगे, ताकि ये वाला अगर हमारे पास आर फेस पर काम कर रहा है, दूसरा वाई फेस पर काम कर रहा है, तो ये दोनों आपस में कोलाइड टकराए नहीं। तो ये आपस में एक सेपरेट सेक्शन हो गया, ये एक सेपरेट सेक्शन हो गया और वो आपका तीसरा सेपरेट सेक्शन हो गया। तो इसी तरह तीनों क्या हो गया, अलग-अलग सेक्शन पर हमारा काम करता है और तीनों आपस में टकराए नहीं, उसके लिए बीच में न्यूट्रल सेक्शन प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ आपको समझ में आ रही होगी। अब एक चीज़ और आपको समझा देते हैं, हमारा सर्किट किस तरह से कंप्लीट होगा। तो ये जो आपका हमने बताया कि ये फेस और ये वाला न्यूट्रल नहीं है, ये भी फेज वायर है और ये भी क्या है, फेज वायर, क्योंकि ये वाला फेज वायर आ रहा है और जो न्यूट्रल था उसको तो ग्राउंड कर दिया हमने, तो ये भी फेज वायर और ये भी फेज वायर। तो फिर सर्किट किस तरह से काम ये हमारे पास ऑपरेट होगा। तो ये वाला देख लिया आपने, सिंगल फेज 25 के भी ओवरहेड लाइन है दोनों। अब हमको समझाते हैं सर्किट किस तरह से कंप्लीट होगा। यहीं पर समझ लीजिए बीच में, तो मान के चलिए कि हमारे पास क्या हो रहा है, हमने एक लोकोमोटिव को देखा है, ये आपका क्या हो गया, लोकोमोटिव हो गया, यहाँ पर रन कर रहा है। ठीक है, नीचे पटरी बिछी हुई है, ये वाली पटरी है। अब यहाँ पर कैसे हमारे पास काम होगा, तो आपका देखिए कि जैसे इसके यहाँ पर सप्लाई या यहाँ पर लोकोमोटिव आया, तो ये वाला आपका क्या है, पेंटोग्राफ कहलाता है। ठीक है, आर एस में कुछ कुछ बच्चों को डाउट था पेंटोग्राफ किसको, तो पेंटोग्राफ क्या है, करंट कलेक्टिंग इक्विपमेंट, यानी ऊपर से जो OHE जा रहा था वहाँ रेल के ऊपर आपका ये सॉरी इंजन के ऊपर इस प्रकार का इक्विपमेंट लगा हुआ होता है जो करंट कलेक्शन का काम करता है। तो जैसे ये तार ऊपर से जाके टकराएगा, वहाँ से सप्लाई आएगी और अपना क्या कर देगा, सर्किट को कंप्लीट करेगा, वहाँ से आपका इलेक्ट्रिकल सप्लाई आपका लोकोमोटिव तक आ जाएगी। तो ये आपका पेंटोग्राफ है, आपका पेंटोग्राफ जाके ऊपर टकराया और ऊपर से जैसे ही इससे मिला तो इसको क्या मिल गया, पॉजिटिव वायर मिल गया, यानी कि फेज वायर मिल गया। और अर्थ इसको कहाँ से मिलेगा, तो अर्थ ग्राउंड से मिलेगा। तो यहाँ पर हमारा ट्रांसफार्मर लगा होता है, ठीक है। तो ट्रांसफार्मर का एक वायर हम लोग इससे पॉजिटिव से कनेक्ट करते हैं और दूसरा क्या हो जाएगा, आपका जो व्हील होता है इस पहिया से कनेक्ट होगा। और पहिया किससे टच होगा, आपका पटरी से टच होगा, और पटरी जगह जगह पर ग्राउंडेड किया हुआ होता है। तो देखिए यहाँ पर भी ग्राउंड अर्थ है और यहाँ पर भी अर्थ है, तो ये कुल मिलाकर क्या हो जाएगा, ये फेस वायर और नीचे वाला अर्थ मिल जाएगा। तो ये अपना सर्किट को कंप्लीट कर देगा, यानी करंट इधर से आएगा और यहाँ से होता हुआ रिटर्निंग यहाँ पर चला आएगा। इसका मतलब क्या आ रहा समझ में? तो जैसे ही आपका OHE सिस्टम से पेंटोग्राफ ऊपर टकरा, जब तक टकरा नहीं रहा है तो सर्किट कंप्लीट नहीं है। जैसे ही इससे आपका कंप्लीट करेगा तो ये इसको पॉजिटिव वायर मिल जाए, पॉजिटिव वायर मिल जाएगा यानी फेज वायर, और नीचे से पहिया से होता हुआ करंट नीचे रिटर्निंग चला जाएगा और ये अपना सर्किट को कंप्लीट कर लेगा, ठीक है। तो आपका इस तरह से क्या होता है, OHE सिस्टम काम करता है। और मेनली तौर से इस डायग्राम में आपको क्या समझ में आया होगा, सेक्शन किस तरह से बनाते हैं। तो टोटल थ्री फेज सिस्टम था, लेकिन हमने उसको सिंगल फेज में कन्वर्ट करना था, इसीलिए हम लोग क्या किए हुए हैं, अलग अलग सेक्शन बनाए हुए हैं और अलग अलग जो सेक्शन है वो अलग अलग फेज पर काम करता है और ये फेज आपस में टकराए नहीं, उसमें बीच में एक इंसुलेटर लगाते हैं। इसी इंसुलेटर को हम लोग क्या कहते हैं, न्यूट्रल सेक्शन कहते हैं। और भी बहुत सारी बात न्यूट्रल सेक्शन में है जो टॉपिक के अंदर हम लोग बात करेंगे। तो डिफरेंट फेज को आइसोलेट करने के लिए, अलग करने के लिए हमारा न्यूट्रल सेक्शन काम करता है। और पेंटोग्राफ जब हमारे पास यानी ये लोकोमोटिव यहाँ से रन करेगा तो हो सकता है कि जैसे यहाँ पर संपर्क में आए तो क्या हो जाए, ये दोनों को क्या कर दे, मिला दे, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, इस सेक्शन को बड़ा रखते हैं ताकि हमारे पास क्या हो जाए, ये वाला लोकोमोटिव है तो यहाँ पर से अगर यहाँ पर आ रहा है तो यहाँ से ये वाला फेस यहाँ पर ये जब मतलब दूसरे सेक्शन में इंटर कर रहा है तो ये दो सेक्शन को आपस में मिलाए नहीं, ठीक है। तो थोड़ा सा बड़ा रखेंगे तो क्या हो जाएगा, इधर ट्रेन आ रहा है तो जैसे ये वाला सेक्शन से पास हुआ तो यहाँ से इसका सप्लाई कट हो जाता है और थोड़ा दूर चलने के बाद फिर से दूसरे सेक्शन के अंदर जाता है जो दूसरे फेज पर काम करता है। इसीलिए हमारे पास OHE सिस्टम के अंदर हम लोग जो न्यूट्रल सेक्शन बनाते हैं वो थोड़ा बड़ा बनाते हैं, लेंथ उसका ज़्यादा होता है, ताकि हमारे पास ज़्यादा मतलब कि बहुत ज़्यादा नहीं, लगभग हमारे पास जो लोकोमोटिव का लेंथ होता है उतना ही लेंथ का हम लोग आपका न्यूट्रल सेक्शन का, और लगभग वो कितना 41 मीटर, 41 मीटर के लगभग हम लोग बनाते हैं। और भी छोटा भी बनाते हैं, उसमें डिफरेंट आपका साइज होता है जो आगे हम लोग बात करेंगे। तो आके हमारे पास OHE सिस्टम दो सेक्शन को यानी दो अलग अलग फेज को आपस में कोलाइड नहीं कराए, टकराए नहीं। तो आई होप ये सारी चीज़ आपको समझ में आ रही होगी। इसके बाद भी डाउट अगर कुछ आता है तो आप पूछ सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।